सब्सक्राइब कीजिए techno Vikrant Channel को और बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए। सो फाइनली मार्च 2024 चला गया है और यहाँ पर Oppo वालों ने अपने ColorOS 13 and ColorOS 14 का अपडेट काफी सारे डिवाइसेस के अंदर सॉफ्टवेयर अपडेट प्रोवाइड करवाए हैं। साथ ही अप्रैल 2024 में अभी तक के कौन-कौन से डिवाइसेस को सॉफ्टवेयर अपडेट देखने को मिला, साथ ही साथ Oppo वालों ने यहाँ पर काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन का अपडेट प्रोवाइड करवाए हैं। तो यहाँ पर फुल डिवाइस लिस्ट और सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में बताऊंगा, तो इसके लिए वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर सॉफ्टवेयर अपडेट का डिवाइस लिस्ट और सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में बताने से पहले मैं यहाँ पर आपको बता दूं कि मैं जो भी डिवाइस लिस्ट बताऊंगा वो स्क्रीनशॉट के जरिए बताऊंगा दोस्तों, क्योंकि Oppo के ऑफिशियल वेबसाइट में या कम्युनिटी पर कोई भी सॉफ्टवेयर अपडेट रोल आउट का इंफॉर्मेशन नहीं पता चलता है। और ये जो डिवाइस लिस्ट है वो फर्स्ट मार्च 2024 से फिफ्थ अप्रैल 2024 तक का है, जिसमें किसी किसी डिवाइसेस को फरवरी 2024 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है और किसी किसी डिवाइसेस को मार्च 2024 का latest enhance Android system security देखने को मिलता है। अब बात की जाए डिवाइस लिस्ट की, तो यहाँ पर डिवाइस लिस्ट को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है, ColorOS 13 and ColorOS 14 में। तो यहाँ पर ColorOS 13 की डिवाइस लिस्ट की बात करें तो Oppo F90 को F dot seventy seven, Oppo Reno 6 को 591 and Oppo Reno 7 Pro को 566 के अपडेट के साथ ColorOS 13 based on Android 13 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Oppo a96 को F dot sixty nine, Oppo F twenty one Pro को F dot fifty four and Oppo Reno 7 को 607 के अपडेट के साथ ColorOS 13 based on Android 13 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की, तो Oppo K10 को F dot sixty eight, Oppo K10 को ही F dot sixty nine and Oppo F twenty one S Pro five G को सी डॉट इलेवन के अपडेट के साथ ColorOS 13 based on Android 13 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Oppo Reno 10 को 510, Oppo A59 5G को 501 के अपडेट के साथ ColorOS 13 based on Android 13 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है।
अब दोस्तों बात की जाए ColorOS 14 के डिवाइस लिस्ट की, तो यहाँ पर Oppo K10 5G को 501, Oppo Reno 8 Pro को 501 एंड Oppo Reno 8 5G को 300 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Oppo Reno 8 5G को ही 501, Oppo F21 Pro को 500 एंड Oppo A57 को 310 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की, तो Oppo F21s Pro 5G को 530, Oppo F21s Pro 5G को ही 600 एंड Oppo A77s को 501 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा बात की जाए अगले डिवाइसेस की, तो Oppo A78 को 302, Oppo Reno 8T को 300 एंड Oppo Reno 8T को ही 310 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसी के साथ Oppo Reno 10 Pro Plus को 400, Oppo Reno 10 Pro को 300 एंड Oppo Reno 10 Pro को ही 500 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Oppo F23 को 302, Oppo Reno 10 को 400 एंड Oppo Reno 10 को ही 500 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Oppo A79 को 530, Oppo A79 को ही 600 एंड Oppo Reno 11 को 302 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का alpha version and stable update देखने को मिल चुका है। इसके अलावा Oppo Reno 11 को ही 602 एंड Oppo Reno 11 Pro को 602 के अपडेट के साथ ColorOS 14 based on Android 14 के अपडेट के साथ मार्च मंथ का स्टेबल अपडेट देखने को मिल चुका है।
अब दोस्तों बात की जाए Oppo के सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट की, तो उसके लिए दोस्तों मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में अपने Telegram Channel का लिंक जो है ऐड कर दिया है। आप वहां पर जाकर अपने सिस्टम एप्लीकेशन को अपडेट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको ColorOS 13 एंड ColorOS 14 का काफी सारे सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट मिल जाएंगे। लेकिन दोस्तों आप ColorOS 14 का सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट करेंगे तो केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा, हो सकता है आपको ऐप्स क्रैशिंग इशू वगैरह देखने को मिल जाए, तो आप अपने रिस्क में केयरफुली इंस्टॉल कीजिएगा। तो ये रहा दोस्तों फुल डिवाइस लिस्ट जिन्हें ColorOS 13 एंड ColorOS 14 का अपडेट देखने को मिला, साथ ही सिस्टम एप्लीकेशन अपडेट के बारे में बताया हूँ। तो अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।